हेलो हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे से होंगे और आप लोगों की परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा और इस थंबनेल में हमने आप लोगों को लिखा है कि कैसे आप लास्ट के जो मंथ्स हैं जनवरी के, इसमें आप लोगों को अपने प्रिपरेशन पे ध्यान देना है। तो मैं कुछ ना कुछ आप लोगों को अपडेट या टिप्स देता रहूँगा। तो आज का ये वीडियो जो है मेरे इस टिप्स का पहला वीडियो होगा, ठीक है। फर्स्ट टिप्स मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को करना क्या होगा, जो आप लोगों का स्टडी टाइम है ना, उसको चार भागों में डिवाइड कीजिए। कितने भागों में? चार भागों में डिवाइड कीजिए। इन चारों भागों में आप लोगों को करना क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला भाग होगा आपका स्टडी टाइम, यानी उस समय आप लोगों को रीड करना होगा। कोई कोई याद कर सकते हैं, कोई ये कर सकते हैं, ठीक है, मतलब अधिकतर स्टडी टाइम ही बोलेंगे, ठीक है ना। दूसरा टाइमिंग होगा हम लोगों का रिवीजन, ठीक है। तीसरा टाइम होगा लिखने का, और चौथा टाइम फिर से होगा आप लोगों का स्टडी का। यानी कि पूरे, जैसे कि 24 घंटे का समय होता है, 24 घंटे में आप 6 घंटा नींद लेते हो, 2-4 घंटा आप आपको घर के लिए निकाल सकते हो, यानी प्रॉपर घर में जो भी काम वगैरह होता है, 2 घंटा काफ़ी होता है खाने पीने में। बाकी का जो समय है आपके पास, जो टाइमिंग है उसको आप देख लो, ठीक है। एक कॉपी पे उसको लिखो कि आपके पास में कितना समय है पढ़ने के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद आपको उसको करना क्या है, उसको चार भाग में डिवाइड करना है, जिसमें दो भाग आपका स्टडी टाइमिंग होगा, एक भाग आपका रिवीजन का होगा और एक भाग आपका लिखने का होगा। ये लिखने से आप लोग डरते हो, ठीक है, आप लोग लिखने से पता नहीं क्यों घबराते हो, क्यों डरते हो। लिखिए, जितना लिखिएगा उतना आप अच्छा होगा आपके लिए, ठीक है। जो भी आप याद कर रहे हो ना उसको लिखो, ठीक है। चार भागों में डिवाइड कर लीजिए समय को। सभी कोई जो है, सभी का टाइम टेबल अलग होता है, आपका अलग है, हमारा अलग है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कब पढ़ना है, कितने बजे, किस टाइम में क्या पढ़ना है, ये आप डिसाइड करोगे। बहुत किसी को मैथ्स बनाना सुबह में अच्छा लगता है, किसी को साइंस पढ़ना मॉर्निंग में अच्छा लगता है, किसी को सोशल साइंस पढ़ना अच्छा लगता है। मेरे अकॉर्डिंग आपको ना सुबह में क्या पढ़ना चाहिए जो सबसे हार्ड हो, क्योंकि ना सुबह में जब आप सोकर उठते हो ना तो माइंड बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है, एकदम बिल्कुल रिलैक्स रहता है। आप जो भी याद करोगे फटाक से याद हो जाएगा, है कि नहीं। तो चार भागों में समय जो उनको बांटिए, आज का टिप्स में यही है, ठीक है। चार भागों में समय को अपना बांटिए आप, पढ़ने के जो समय जोन है आपका, ठीक है, उसको चार भागों में डिवाइड कीजिए। दो आपका स्टडी होगा, याद रखिएगा, स्टडी आपका दो भागों में होगा, रिवीजन एक भाग में होगा और लिखने का जो होगा राइटिंग वो भी एक भाग में होगा। लिखने में आपका क्या हो सकता है, टेस्ट, खुद से आपको टेस्ट देना है, ठीक है। आप टेस्ट पेपर लगा, लगा सकते हो, ठीक है, ये लिखने में चला जाएगा। लिखने में आपका मैथ आ सकता है, राइटिंग में चला जाएगा मैथ, और स्टडी में हो जाएगा क्वेश्चन आंसर्स याद करना, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे भी टॉपिक हैं जिनको आप लोगों ने अभी तक कंप्लीट नहीं किया है, जैसे संस्कृत होगा, इंग्लिश होगा, इसमें आप लोग काफ़ी वीक हो जाते हैं अंत में, ठीक है ना।
तो चलिए उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्टडी जो है आने वाले दिनों में, यानी कि जनवरी में आप लोग किस प्रकार से उसको करोगे। चलिए नेक्स्ट पार्ट हम जल्द ही लाएंगे कि आप लोगों को और क्या करना है स्टडी में, क्योंकि भाई काफ़ी लंबा या बड़ा वीडियो मैं नहीं बना पाऊँगा, दिक्कत होती है यहाँ पर, ठीक है, अपलोडिंग करने में नेटवर्क प्रॉब्लम है। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।